Hello foodies, welcome to Food Hub. और अगर आप मेरे channel पे नए हैं या फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो हमें Subscribe करना ना भूलें, साथ ही साथ प्रेस करें बेल आइकन को नई Videos की notifications के लिए। आज हम बनाने जा रहे हैं tawa jeera aloo। ये बहुत ही इजी रेसिपी है, बहुत आसान है इसे बनाना और ये बहुत मिनटों में बन जाता है बिल्कुल। और हम बना रहे हैं बिल्कुल restaurant style में। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसके लिए मैं यहाँ पे सरसों तेल लिया है, इसकी जगह आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं, पर सरसों तेल से एक फ्लेवर आता है जो बहुत ही अच्छा लगता है। इसे हमें हीट करना है काफ़ी देर तक, जब तक ये स्मोकी ना आ जाए बिल्कुल। इस तरह से देख रहे हैं काफ़ी स्मोकी आ रहा है ये। अब इसे हम एक बार हल्का सा ठंडा करके फिर इसमें हम जीरा ऐड करेंगे। वन टीस्पून साबुत जीरा ऐड कर देना है। इसे मैं डाल रही हूँ ग्रेटेड जिंजर, कद्दूकस करके डाल दें, इसमें काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है फ्रेश चीज़ ऐड करने से। महीन चॉप किया हुआ ऑनियन आधा कप डाल के इसे हल्का सा भून लेना है। इस तरह से ये देख रहे हैं हल्का हल्का ये भुना भुना सा हो गया है। अब इसमें हम डालने शुरू करेंगे अपने मसाले। इसमें हल्दी डाला है हाफ़ टी स्पून, लाल मिर्ची पाउडर डाला है वन टीस्पून, यहाँ पे धनिया पाउडर डाला है मैंने टू टीस्पून। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे क्योंकि हम मसाले को जलाना नहीं चाहते, तो एक बार हल्का हल्का मिक्स करते जाएंगे हम। यहाँ पे मैंने सॉल्ट डाला है टू टेस्ट और यहाँ पे मैंने काली मिर्ची का प्रयोग किया है, वो भी वन फोर्थ टी स्पून डालें, हल्का हमें रखना है बिल्कुल। अब इसमें हम डाल रहे हैं ऐसे jeera aloo है तो tawa jeera aloo, तो जीरा का पाउडर भी थोड़ा ऐड कर दे रहे हैं हाफ टी स्पून। अब इसे हम डालेंगे चाट मसाला। मसालों का काफ़ी कम हम इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ पे। और यहाँ पे हल्का सा बड़ा चॉप किया हुआ एक कप टमाटर डाल देना है इसमें। टमाटर डाल के हम अच्छे से भून लेंगे, मिक्स कर लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा हमें भूनना नहीं है, हमें इसके चंक्स दिखने चाहिए। अब साथ साथ इसमें डालेंगे हम घर पे बनी हुई है ये टमाटर प्यूरे, वो भी हम इसमें ऐड कर रही हूँ मैं। अब इसमें साथ साथ हम डाल देंगे पानी। यहाँ एक कप पानी ऐड कर देना है हमें। पानी डाल के इसे मिक्स कर लें, हल्का सा बॉईल आने दें। अब इसे हम ऐड करेंगे क्रीम। क्रीम की जगह आप मलाई भी यूज़ कर सकते हैं। टू टीस्पून यूज़ करना है, बिल्कुल हल्का रखना है हमें बिल्कुल इसमें। तो यहाँ पे मैंने क्रीम, मलाई आपके पास में जो हो हल्का सा इसमें हम डाल दें टू टीस्पून और इसको अच्छे से मिक्स करते रहें अभी इसमें। अब इसे मैंने बॉईल किया हुआ, छिला हुआ, क्यूब किया हुआ बिल्कुल मैंने अढ़ाई सौ ग्राम आलू डाला है। अढ़ाई सौ ग्राम करीबन तीन से चार आलू हो जाते हैं।
तो चार से पाँच, सॉरी <laughs> चार से पाँच हो जाते हैं बिल्कुल। इसे मैंने छिल के काट लिया है और इसे हम मिक्स करते हुए पका लेंगे। ये देख रहे हैं। अब इसे हमें पकाना है इतना जितना इसमें से पानी पूरा सूख जाए। बिल्कुल इस तरह से सूखा ड्राई ड्राई बना लेना है इस तरह से। और ये देख रहे हैं तेल आ रहा है जिस पर, तो ये ये निशानी होती है कि मसाले हमारे पक चुके हैं, ग्रेवी हमारी कुक हो चुकी है, सब्जी कुक हो रही है। जब तक तेल नहीं आता है ना तो बिल्कुल समझ में नहीं आता है कि हाँ कुक हुआ है कि कच्चापन एक रह जाता है सब्जी में। इसका बिल्कुल ध्यान रखें आप। तो गैस को फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे। थोड़ा कसूरी मेथी हाथों से रब करके डालेंगे, इससे टेस्ट और फ्लेवर बड़ा काफ़ी अच्छा आता है। वन फोर्थ टी स्पून हम गरम मसाला डालेंगे और थोड़ा सा हम धनिया डाल के हरा इसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। इसको अच्छे से मिक्स कर लें बिल्कुल। ये काफ़ी इजी रेसिपी है, आप देख सकते हैं। और रेस्टोरेंट वाला जो स्टाइल है या रेस्टोरेंट वाला जो फ्लेवर है बिल्कुल हमें घर पे ही इजीली मिल सकता है। और इसे बाउल में सर्व करें, थोड़ा धनिया पत्ती से गार्निश करें और इसे पराठा, roti या चावल के संग में आप इंजॉय कर सकते हैं। बहुत इजी रेसिपी है। और अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, Subscribe तो बिल्कुल बनता है जी। और thanks for watching.